जिन्होंने औरत को समझ लिया वो तो साधु बन गए, और जिन्होंने नहीं समझा वो बेचारे पति।
हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंस्टाग्राम क्वीन के बारे में, जो लोगों को अपनी कॉमेडी से बहुत ज़्यादा हंसाती हैं और उनकी लाइफ में बहुत ज़्यादा परेशानियां भी हैं और उन्होंने परेशानियों को झेलते हुए अपनी मेहनत के दम पर अपने मुकाम को हासिल किया है और उनको बड़े बड़े सेलिब्रिटी जैसे प्रियंका चोपड़ा ने भी फॉलो इंस्टाग्राम पर फॉलो किया हुआ है। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं varsha solanki के रियल लाइफ स्टाइल के बारे में। उनके बारे में हम आपको पर्सनल बातें आपको बताएंगे जो आप लोग पहले नहीं जानते होंगे कि इनकी पहली शादी हुई थी, इनके पति कहाँ रहते हैं और वो क्या करते हैं, आखिर उन्होंने इनको तलाक क्यों दिया, तो जानेंगे इस वीडियो में। तो दोस्तों, इस वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहना। दोस्तों, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करें। चलिए दोस्तों, बात करते हैं इनकी पर्सनल लाइफ के बारे में।
ने ले ली मेरी जान, हाय रे मैं तेरे कुर्बान।
तो दोस्तों, इनका जन्म 1985 को मुंबई महाराष्ट्र में एक मराठी फैमिली में हुआ था। बहुत ही ज़्यादा निर्धन परिवार था। इनका जन्म निर्धन परिवार में हुआ था। तो इन्होंने अपने करियर की शुरुआत यूट्यूब चैनल से की थी। इन्होंने अपने यूट्यूब चैनल वर्षा कवाल के नाम से बनाया था, जिस पर ये शॉर्ट वीडियो डाला करती थी। इन्होंने अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा परेशानियों का भी सामना किया है। दोस्तों, अभी varsha solanki अपने मायके में रहती हैं। उनकी मायके में उनकी मम्मी और एक बहन है और उनकी एक छोटी बच्ची है। दोस्तों, जब varsha solanki बहुत छोटी थी तब इनके पापा की मृत्यु हो गई थी। इनके पापा की मृत्यु का कारण था वे बहुत ज़्यादा शराब पिया करते थे और इनके पापा की मृत्यु के बाद इनके सारे घर की जिम्मेदारी इनकी मम्मी के कंधों पर आ गई थी। तब varsha solanki और उनकी बड़ी बहन भी बहुत छोटी थी। तब इन्होंने अपने बच्चों का पेट पालने के लिए घर घर में जाकर काम करना शुरू किया, जिससे अपने बच्चों को पढ़ाती थी और उनका खर्च उठाती थी। तो जब varsha solanki थोड़ी बड़ी हुई तब वो भी अपनी मम्मी की तरह ही घर में काम करने लगी और उससे कुछ पैसे बचते थे, जिससे उन्होंने अपनी बहन को पढ़ाया और जब वो बड़ी हो गई थी तब उसकी शादी भी करवाई। हालांकि उनकी शादी इतनी अमीर फैमिली में नहीं हुई, लेकिन उन्होंने अपनी मेहनत और स्ट्रगल करके अपनी लाइफ को आज इतना सेटल कर लिया है कि आज वो बहुत बड़ी इन्फ्लुएंसर बन गई है। और उसके बाद उनकी मम्मी ने वर्षा की शादी करवा दी, जो भी इनकी फैमिली में भी थोड़ा मिडिल क्लास फैमिली थी, जिससे वर्षा अपने पति की मदद करना चाहती थी। वो भी बाहर काम करना चाहती थी, लेकिन इनके पति को बिल्कुल भी पसंद नहीं था। वो इनको घर से बाहर नहीं भेजना चाहते थे। varsha solanki भी कुछ काम करके पैसे कमाना चाहती थी और अपने पति को सपोर्ट करना चाहती थी, लेकिन उनको ये बिल्कुल भी पसंद नहीं था। इसके बाद वर्षा ने अपने मन से काम करने का ख्याल दिल से निकाल दिया। उसके बाद इनके घर एक छोटी बच्चे का जन्म हुआ। इनकी बेटी का नाम जीविका है और वो इस समय 11 साल की है। वर्षा चाहती थी कि हमारा बचपन जैसे गरीबी में बीता है, हमारी बेटी का बचपन ऐसे न बीते, इसीलिए वो काम करना चाहती थी। लेकिन उस समय उनके चाचा के लड़के ने उनको टिकटॉक के बारे में बताया। वर्षा पहले से ही वीडियो बनाती थी, लेकिन उतने अच्छा रेस्पॉन्स नहीं मिला था। उसके बाद टिकटॉक के आने के बाद इन्होंने पर अपना अकाउंट बनाया और ये इस पर फ़नी वीडियो बनाने लगी। पहले तो varsha solanki ने टिकटॉक पर लिपसिंग वीडियोस बनाकर डाली, लेकिन वो इतनी वायरल नहीं हुई। लेकिन उनके दिमाग में ख्याल आया कि मैं अपनी छोटी बच्ची के साथ में वीडियो बनाऊं। तब उन्होंने अपनी बच्ची के साथ में एक वीडियो बनाया
बेबी के साथ पूरा दिन बिताने के बाद माँ।
क्या मेरे लिए कोई प्लैनेट है कि मैं ऐसे प्लैनेट पे जाके रहूं कि कोई मुझे पकड़ ना सके?
जो कि फ़नी वीडियो था, और वो वीडियो रातों रात इतना वायरल हुआ कि ये रातों रात स्टार बन गई। और टिकटॉक पर इनके फॉलोअर्स बहुत तेज़ी से बढ़ने लगे। तब इनको पति को इनके टिकटॉक के बारे में पता चला तो इनके पति इनसे बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गए थे और लड़ाई झगड़े करने लगे थे और इनको वीडियो बनाने से मना करते थे कि तुम वीडियो नहीं बनाओगी। लेकिन वर्षा ने कहा कि मैं कुछ गलत काम थोड़ा ही कर रही हूँ, मैं सिर्फ वीडियो ही तो बनाती हूँ, जिससे उनके बीच बहुत ज़्यादा झगड़ा बढ़ गया था। और टिकटॉक पर इनके फॉलोअर्स 2 मिलियन हो गए थे। लेकिन भारत में टिकटॉक बंद होने के कारण ये बहुत ज़्यादा दुखी हुई। लेकिन इनको पति को खुशी हुई थी कि चलो अब मेरी बीवी वीडियो तो नहीं बनाएगी। लेकिन भारत में कुछ ही दिनों के बाद इंस्टाग्राम लॉन्च हो गया था। वो इंस्टाग्राम पर इन्होंने अपना अकाउंट बनाया। Varsha solanki की फेस वैल्यू तो पहले से ही थी। जब लोगों ने इनके वीडियो को देखा, इनकी फ़नी वीडियो बहुत ही अच्छी लगी, तो उस वजह से इनके फॉलोअर्स बहुत तेज़ी से बढ़ने लगे थे। इंस्टाग्राम पर भी इनके 5 मिलियन से ज़्यादा फॉलोअर कंप्लीट हो गए हैं। इन्होंने अपनी लाइफ में स्ट्रगल करते हुए मेहनत और लगन से आज अपने मुकाम को हासिल कर लिया है। आज ये बहुत बड़ी इन्फ्लुएंसर बन गई हैं। और फिर इंस्टाग्राम पर भी इनकी वीडियो खूब वायरल होने लगी। इनकी वीडियो मिलियन में चली गई। तभी इनके पति ने इनका इंस्टाग्राम अकाउंट देखा, तब वो हैरान रह गए और बहुत ज़्यादा गुस्सा भी हुए। इनके बीच लड़ाई होने लगी और गाली गलौज भी होने लगी, जिससे varsha solanki बहुत ज़्यादा परेशान हो गई थी। इसी वजह से उन्होंने अलग रहने का फैसला किया। अपने वर्षा वीडियो बनाना इसलिए नहीं छोड़ना चाहती थी क्योंकि इंस्टाग्राम से उनके अच्छे खासे पैसे आ रहे थे और घर में भी बहुत सपोर्ट मिल रहा था। लेकिन उस वजह से भी उनके पति को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। उनके पति वीडियो बनाने को मना करते थे, लेकिन वर्षा बोलती थी कि जब मैं कुछ गलत नहीं कर रही हूँ तो तुम मुझे वीडियो बनाना क्यों मना कर रहे हो। तो इनके बीच में लड़ाई झगड़ा बहुत ज़्यादा बढ़ गया था। इसी वजह से ये अपने पति से दूर रहती है और इनका डिवोर्स हो चुका है। और आज वर्षा की लड़की भी अच्छे स्कूल में पढ़ाई कर रही है। वर्षा बोलती थी कि हमारा बचपन तो गरीबी में भी बीता है, लेकिन हमारी बच्ची का बचपन गरीबी में ना बीते, उसको अच्छी शिक्षा मिले। इसी वजह से इन्होंने वीडियो बनाना शुरू किया और इनको इंस्टाग्राम पर अच्छे अच्छे स्पॉन्सरशिप भी आते रहते हैं, जिस वजह से ये 50 से 60 हज़ार रुपये पर मंथ कमा लेती हैं। दोस्तों, आप लोगों ने वर्षा को इंस्टाग्राम पर एक वीडियो देखा होगा जिसमें उनका एक लड़के के साथ में वीडियो बनाया हुआ है, लेकिन वो उनका फ्रेंड है। सब लोग बोलते हैं कि वो इसका पति है, लेकिन वो इनका फ्रेंड है। इन्होंने अपने फ्रेंड के साथ में वीडियो बनाया था। कुछ लोगों ने उल्टी सीधी वीडियो बनाकर बोला कि ये इसका पति है, इसने दूसरी शादी कर ली, लेकिन वो सच्चाई नहीं है। दोस्तों, अगर कोई व्यक्ति मेहनत और लगन से मेहनत करता है तो उसका मुकाम अपना पूरा हो ही जाता है। और उसी में से एक है Varsha solanki. उन्होंने गरीबी में से निकलकर अपनी फैमिली को एक अच्छा घर और रहने के लिए, और वो अपनी फैमिली के लिए वो सब करना चाहती है जिससे उसको बहुत ज़्यादा दिक्कतें और परेशानियां आई थी बचपन में। तो दोस्तों चलिए वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।